शनी देफ वक्रिय से मारगिय होने जा रहे हैं। शनी की धीमी चाल से जातकों पर इसका गहरा प्रभाव पढ़ता है। शनी की सीधी चाल से यानी मारगिय होने से कई राशी वालों की किस्मत खुल सकती है। शनी देव के मारगिय होने से किनकिन राशी वालों को विशेश लाब मिलने के संकेत है। शनी का कुम्भ राशी में रहते हुए वक्रिय से मारगिय चाल में चलना पहत ही शुब फलदाई सिद्ध हो सकता है। शनी देव आपकी राशी में कर्म भाव में मारगिय होंगे। ऐसे में इस राशी के जातकों को नौकरी और कारुबार में अच्छी तरक के मिलने के प्रबल संभावनाए हैं। आत्म विश्वास में भड़ोतरी हो सकती है। किसी नई योजना पर कार्यों में प्रगती के अच्छे संकेत हैं। जमीन जायजात की खरीदी से आपकी आर्थे के स्थिती में सुधार देखने को मिल सकता है। जो लोग नया वैपार या फिर नई नौकरी की तलाश में हैं उन्ही सफलता मिल सकती है। मिथुन राशी शनी देव का मारगे होना मितुन राशी के जातोकों के लिए शानदार और भागेशाली रहने वाला है इस राशी के जातोकों को चार नवंबर के बाद से हर एक कार्य में अच्छी सफलता मिलेगी थोड़ी मेहनत से ही अच्छी सफलता आपको हासिल हो सकती है अच्छानक से धनलाप के अफसर आपको मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं अगर आपका कोई काम या मामला विवाद अटका हुआ है तो फैसला आपके पक्ष में आ सकता है नौकरी में कारिरत जातोकों को नौकरी के लिए अच्छी प्रस्ताफ मिल सकते हैं दूर की यात्रा संभव है इस दौरान आपको मान सम्मान भी प्राप्त होगा तुलाराशी शनी की मारिये होने से तुलाराशी के चातोकों को करियर में अच्छे परेणाम प्राप्त हो सकते हैं कारशेत्र में आपको प्रगत्ती हासिल होगी अचानक सी धनलाब के कई मौके आपको मिलेंगे जो लोग पिछले कई महीनों से नौकरी को लेकर परिशान चल रहे थे उन्हें अब प्रमोशन मिल सकता है व्यापार में कारोबारियों को अच्छा मुनाफा हासिल हो सकता है कुम्भराशी शनी का वक्रिय से मार गये होना कुम्भराशी के जातोकों के लिए वर्दान साबित होगा चनी देव आपकी राशी में ही मार गये होंगे इस कारण से आपके आत्मविश्वास और साहस में पहले इसके मुकाबले जादा व्रधी देखने को मिलेगी जो लोग नौकरी पेशावाले हैं उन्हें नई नौकरी के अच्छे प्रस्ताव और प्रमोशन का लाब मिल सकता है अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें